सभी भाइयों को राम राम, जय जय श्री राधे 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 ब्रजवास करा दे। मित्रों, आप सबका दोस्त, आप सबका सखा, दासों का दास दीपक अग्रवाल एक बार फिर हाजिर है दिनांक उनतीस जनवरी 2020 को दिल्ली अपने निवास स्थान से। देखो कैसे अब हिंदू अपने आप में ज़ीरो होता जा रहा है। बिल्कुल हिंदू अपनी बुद्धिहीनता के कारण आज ज़ीरो होता जा रहा है। जिसका धर्म, जिसको असामाजिक तत्व जिसके धर्म को ज़ीरो करना शुरू कर दे, वो हिंदू अपने आप ज़ीरो हो जाता है। मध्य प्रदेश के अंदर भस्म आरती के लिए जो सुबह साढ़े चार से छः बजे तक का लाउड स्पीकर चलता था, वहाँ कांग्रेस सरकार आ गई है। वो वहाँ के ऑफिसर द्वारा बंद करा दिया गया है। वहाँ की जो भी जिनके हाथ में पावर है, एस डी एम है, डी एम है, जो भी है, उनको बुला के बताया गया कि आप सुबह लाउड स्पीकर नहीं चलाएंगे, यहाँ से लोगों को परेशानी होती है, तब कि वहाँ सारा हिंदू है। ये हो रहा कांग्रेस शासनकाल में। ये वीडियो मैंने अपने फेसबुक पे शेयर किया, जाके देख लेना। उन्होंने बोला कांग्रेस का फरमान है। देखा, कांग्रेस के फरमान से हिंदू देवी देवताओं की आरती अब रुकना शुरू हो गई है। भले मंदिर में हो, लाउड स्पीकर बंद होना शुरू हो गए हैं और पांच वक्त की अजान के लाउड स्पीकर तेज होना शुरू हो गए हैं। सोचो ये देश तुम्हारे गलत वोट की वजह से किस दिशा में जा रहा है। सोचो तुम्हारा एक वोट जिसने मध्य प्रदेश में कांग्रेस सरकार बनाई, आज वही कांग्रेस सरकार हिंदुओं के मंदिरों को टारगेट करके उनकी पूजा पाठ को लाउड स्पीकर से रुकवा रही है। और आने वाले समय में ये ममता बनर्जी की तरह पूजा पाठ बैन कर देगी, ना रामलीला होंगी, ना कोई पर्व मनाया जाएगा हिंदुओं का। याद है ना क्या हाल हो रहा है? समझ लो मूर्ख हिंदुओं, याद है ना क्या हाल हो रहा है इस समय वेस्ट बंगाल के अंदर? पता है ना कितनी बुरी हालत हुई पड़ी है। दुर्गा पूजा तक बैन हो चुकी है, दुर्गा पूजा नहीं निकाली जाती। जब कोर्ट ने हस्तक्षेप किया तो दुर्गा पूजा निकली थी, दुर्गा पूजा के जो भी यात्रा होती है वो निकली थी। यह हाल हुआ पड़ा है पश्चिम बंगाल के अंदर। सोए हुए हिंदुओं कब समझोगे? कल बताया था ना, एक एक मुर्गा पिंजरे से निकाल के कसाई काट रहा है और तुम अपनी कुकड़ू कुकू में लगे हुए हो, आप आवाज नहीं उठा रहे हो, आप जग नहीं रहे हो। और जो आज दिल्ली के अंदर हाल हो रहा है ना केजरीवाल का, पता है ना, अपने डॉक्टर साहब को मार दिया था उन लोगों ने। ये इसके पास गया नहीं, उपद्रवियों के पास जाता है ये सिर्फ। कांग्रेस और आप वाले उपद्रवियों के साथ हैं, आतंकवाद प्रवृत्ति लोग के साथ हैं, अलगाववाद के साथ हैं, समझे? सिसोदिया ने खुद बोल दिया वो मिनी पाकिस्तान शाहीन बाग के साथ खड़ा है और उनका कल आता जो मास्टरमाइंड है इमाम पकड़ा गया है। तो सोचो कैसे ये भारत विरोधी ताकतों का साथ दे रहे हैं। ये चंद ये चंद लोग कैसे भारत को तोड़ना चाहते हैं और हिंदू होकर हिंदुओं को ही तोड़ना चाहते हैं, नेस्ता नामो ज़ीरो करना चाहते हैं। हालांकि ये स्कीम में कामयाबी नहीं होंगे, ये धरा देवियों की है, महादेव की धरती है, गोविंद की धरती है, राम की धरती है, ऋषि मुनियों की धरती है, कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन असुरी ताकत तो एक बार बढ़ रही है ना। जिस तरह से हमारी पूजा पाठ को रोका जा रहा है, ये सोच लो, आने वाले समय में आपके घरों में घंटी बजाना बंद करवा देंगे। अभी मैंने मुंबई का एक वीडियो देखा था, उस बिल्डिंग के अंदर क्रिश्चियन लोग थे, वो कहते हैं नहीं आप आरती तक नहीं करेंगे, आप धूप बत्ती जलाओगे तो उससे पोल्यूशन होता है। ये क्रिश्चियन लोगों की एक मुंबई सोसाइटी है जो मैंने वहाँ पे इसका फेसबुक पे शेयर किया था और ये मैंने पढ़ा भी था। यह हाल हुआ पड़ा है। हिंदुस्तान जो कि सौ करोड़ से ज़्यादा हिंदू है, वहाँ हिंदू का शोषण हिंदू द्वारा हो रहा है। पाकिस्तान को ना वहाँ से आतंकवादी भेजने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान के दल्ले, पाकिस्तान के दल्ले जो अपने पाकिस्तान को बाप मानते हैं ना, वो यहाँ ऐसा बैठे हुए पाकिस्तान को कुत्ते को की उन कुत्तों को बैठे बैठे वहाँ से बोटी डालता है और यहाँ हिंदू मुस्लिम विवाद करवाता है, दंगे करवाता है और दंगाइयों को पैसा पहुंचाता है। पता है अलगाववाद को सारा पाकिस्तान से पैसा आता था, सबको पता है, कुछ नहीं छुपा, वर्ल्ड को पता है। आज इनकी कमर टूट गई है, मोदी ने कमर तोड़ दी। बिल्कुल मैं मोदी के साथ हूं, जिसने दुनिया में हिंदुस्तान का नाम सबसे ऊंचा कर दिया। पहले लोग सोचते थे हाँ एक हिंदुस्तान देश है, सबसे बड़ा लोकतंत्र प्रजातंत्र एक देश है। आज पता चला कि उसके देश में एक शेर भी है। वो सारी कौम जो कि शेर है उसका, उसमें से एक निकला बब्बर शेर है जो पूरे दुनिया में हिंदुस्तान का परचम लहरा रहा है और आज विश्व को, और हिंदुस्तान को विश्व गुरु और बना, विश्व गुरु बनाने की ओर लेके जा रहा है। मैं कोई राजनीतिज्ञ नहीं हूँ, लेकिन एक सच्चा भारतीय हूँ, सच्चा सनातनी हूँ। मुझे बोलना नहीं आता, मैं मन के भाव से स्पष्ट बोलता हूँ, ना भड़काया है ना भड़काऊंगा, सच बात बोलिए, सच्ची बोल के जाऊँगा। मुझे मेरे यहाँ जहाँ मैं रहता हूँ आसपास मस्जिद है, सुबह मेरी नींद खराब होती है, सुबह मेरी कितनों की नींद खराब होती है, लेकिन हम ये भूल के सो जाते चलो जी चलो कोई बात नहीं, मेरा पड़ोसी मुसलमान है वो खुश हो जाएगा। लेकिन हमारे मंदिरों की आज की तारीख के अंदर भस्म आरती के अंदर लाउड स्पीकर बंद करना चालू कर दिया। मुलायम सिंह के काल में, मायावती के काल के अंदर, अखिलेश यादव के काल के अंदर, यूपी के अंदर सारे डीजे बंद करा दिए थे। कहाँ कब बंद करा दी थी उन्होंने? पूजा पाठ कब बंद करा दी थी? जब कावड़ यात्रा निकलती है। योगी आए तो खुल के कावड़ यात्रा के अंदर अब डीजे बजाए जाते हैं, खुल के वहां उत्सव मनाए जाते हैं। हिंदू राष्ट्र की ओर बढ़ाए चलो, अपना वोट हिंदुओं को दो। हिंदू कभी किसी को मारता नहीं है, चाहे फिर वो किसी भी मजहब का क्यों ना। हिंदू को कोई शौक नहीं है किसी और को मारने का। हिंदू बड़ा दरिया दिल है, हिंदू दरिया दिल नहीं होता, फिर बताऊंगा। तो आज सबसे ज़्यादा मस्जिद, मंदिरों से ज़्यादा हिंदुस्तान में मस्जिद नहीं होती, ये हिंदू की दरिया दिली है, ठीक है। और आप कहते हो ना हिंदू मुस्लिम भाई भाई, मैं नहीं मानता, ठीक है, कहने को कहता हूँ, अगर आज मेरा पड़ोसी मुसलमान है और उसे दुख तकलीफ हुई है रात को, तो आधी रात को मैं खड़ा हूँ इंसानियत के कारण, मैं अपना खून भी दूंगा, जो मेरा अगर ब्लड का उसको ब्लड चाहिए वो मेरा होगा ब्लड तो मैं उसको दूंगा इंसानियत के कारण, क्योंकि मेरा नारायण कहते हैं, मेरे श्री हरि धर्म कहता है हर इंसान में मैं हूं, तो हम तो ये सोच के देंगे कि प्रभु हैं। लेकिन जो इस तरह में अराजकता फैली हुई, हिंदू मुस्लिम में विवाद करवा रखा है और दिल्ली के मौलानाओं को, इमामों को जो होते हैं, दिल्ली के मस्जिदों के इमामों को सोलह अठारह हज़ार रुपए दिए जा रहे हैं और मंदिरों में ब्राह्मणों को पूजा पाठ के कुछ नहीं दिया जा रहा। तबकि दिल्ली में हिंदुओं की सरकार है। मैं बार बार बोलूँ हिंदुओं की सरकार है। हिंदुओं की सरकार होती है सबको बराबर लेके चलती, लेकिन ये वो सरकार है जो मतलब पर इस मौका परस्त है, जिन्होंने अन्ना हजारे के अनशन से निकला। इसलिए बार बार बोल रहा हूँ, ये सड़सठ सीटें अन्ना हजारे के अनशन से निकलने के कारण इसे मिल गई थी, क्योंकि अन्ना हजारे का अनशन कांग्रेस के खिलाफ था, बीजेपी के खिलाफ नहीं था, इसलिए वो उठ गया। और आज कांग्रेस ही इसे पाल रही है। अरे इतना बड़ा गिरगिट है, मैं गिरगिट भी इसे कहता तू मेरा गुरु है। जो अपने बच्चों की झूठी कसम खा गया, अपने बच्चों को राजनीति के लिए झूठी कसम खा सकता है, लानती आदमी है, वो दुनिया में कुछ भी कर सकता है। जो अन्ना हजारे का नहीं हुआ, अपने बच्चों का नहीं हुआ, अपने दोस्तों का नहीं हुआ, वो किसी का क्या होगा? मूर्ख हिंदुओं, ऐसे इंसान को तुमने चुन लिया, ठीक है सुन लिया, उस समय एक दौर था चुन लिया, लेकिन अब जागो, बीजेपी को लाओ, बीजेपी को लाओ, भारत को सही मजबूत दिशा में लेके जाओ। और वैसे भी जब ये चिल्लाता रहता, भौंकता रहता है कि सेंटर में मोदी जी ने काम नहीं करने दिया, काम नहीं करने दिया, और तो अगले साल, अगले पांच साल भी तो उसका बाप बैठा हुआ है, बाप और दादा भी आ गए, अब तो इसका बाप दादा तो दोनों आ गए ना, अमित शाह और मोदी जी, तो वैसे भी इसे काम नहीं करने देंगे। जब इसे काम ही नहीं करने देंगे तो हम इसे चुने क्यों? इस गिरगिट के पिल्ले को हम चुने क्यों, जो रंग रंग बदलता है, बहरूपिया है। इससे छुटकारा पाने का एक ही तरीका, अपने वोट का सदुपयोग करो। और जो हिंदू कहता है ना, नहीं मेरे खान, मेरा कोई खास को कांग्रेस का टिकट मिला, बीजेपी का मिला, तो समझ लो तुम उसको वोट दे के दिल्ली के अंदर हिंदुओं की भावनाओं के साथ ही खिलवाड़ कर रहे हो, क्योंकि वो वही काम करेंगे जो उनके आका बोलेंगे। पूजा पाठ बंद करवाएंगे, आपके शहरों में दंगे करवाएंगे, अमानतुल्लाह खान जैसे दंगाइयों का साथ देंगे। केजरीवाल ने तीनों दंगाइयों का साथ दिया। एक बहन का वीडियो सेंड किया कि बलात्कार किया उस बच्ची के, उसकी मां ने कहा कैसे टिकट दे रही। ऐसे बलात्कारियों के साथ, दंगाइयों के साथ आपका हाथ है, कांग्रेसियों का हाथ है। 84 कोई भूला नहीं, जगदीश टाइटलर का नाम याद है, सज्जन कुमार का नाम याद है, 84 दंगा, 75 के अंदर इंदिरा गांधी इमरजेंसी याद है, 1990 के अंदर कश्मीर से पंडितों को, कश्मीरी पंडितों को निकाला था। आज कश्मीरी पंडित को एक उम्मीद जागी कि हम घर वापस जाएंगे, हम अपने घर वापस जाएंगे। कश्मीरी पंडितों को उम्मीद जागी, किसने जगाई है? एक हिंदू ने, एक मोदी ने, एक योगी ने, एक अमित शाह जी ने। हिंदू हिंदू के सच्चे शासनकाल के अंदर ही पनप सकता है, वरना वो दिन दूर नहीं, फिर तुम्हें तुम्हारे घर से बेदखल कर दिया जाएगा। शाहीन बाग का याद रखा, वहां लोग वहां क्या नारे लगे थे, जो कि मैंने पढ़ा था मीडिया के माध्यम से, हिंदुओं दिल्ली खाली करो, हिंदुओं दिल्ली खाली करो। मूर्खों, तुम्हें जिसका भी कांग्रेसी को, बीजेपी को, सॉरी आपको टिकट दिया, आपका जानकार है, उसको उसके साथ रह लो, लेकिन वोट अपने बीजेपी को दो, वरना आने वाले बच्चों को तुम एक गुलाम देश देके जाओगे। अभी सत्तावन पता नहीं अट्ठावनवा इस्लामिक देश बन गया है दुनिया के अंदर। इनके पास अट्ठावन देश हैं, तुम्हारे पास एक हिंदुस्तानी है, तुम कहां जाओगे?
तुम कहाँ जाओगे मूर्ख हिंदुओं? क्यों अपना पतन करवा रहे हो? आप जैसों का साथ देके तुम अपनी हिंदुत्व की छवि बिल्कुल धूमिल करते जा रहे हो। जागो, जगाओ, सनातन धर्म को मज़बूत परम बनाओ, देश को सही दिशा में हिंदुत्व की ओर लेके जाओ। मैं दावे से कह रहा हूँ, मेरा मन विश्वास कहता है 2024 से पहले हिंदू राज घोषित होगा और होगा। ये मेरा विश्वास कहता है, अटल विश्वास कहता है, अटल विश्वास कहता है। ये जो दो बैठे ना, इन सबके बाप बैठे हैं, इन आतंकवादियों के, आप आप वालों के, कांग्रेस के जो आतंकवादी के बाप बैठे बाप बैठे हुए मोदी और योगी जी और अमित शाह जी जो बैठे हुए मोदी और अमित शाह, ये 2024 से पहले हिंदू राष्ट्र बनाएँगे, मेरा विश्वास कहता है। हम हिंदू राष्ट्र की बढ़ रहे हैं। आज तक जो फैसला नहीं आया, राम मंदिर का फैसला आया। आज तक जो फैसला नहीं हुआ, मुसलमान बहन सुरक्षित हो गई हैं और वही मुस्लिम बहनें सीए के खिलाफ हो गई हैं। एहसान फरामोश हो गई मेरी बहनों। भूल गए मोदी मोदी की वजह से ही आज आप तीन तलाक से मुक्ति पा चुकी हो। भूल गए आप मुस्लिम लोगों, जो जिस तुम्हारी बहन बहन बेटी के साथ जो तलाक के साथ उन्होंने पीड़ा सहन करी है, जो तो भी तुम्हारे नियम के अनुसार है, दूसरे का संबंध बनाना, शादी करना, फिर वापस उसको एक्सेप्ट करना। सोचो, एक पतिव्रता स्त्री को जबरदस्ती तुम्हारा कोई भी आदमी मुल्ला जो तलाक दे देता है और मजबूरी में उसकी गलती जो तलाक दी है उसको ससुरे को भुगतना चाहिए, उसको सजा देना चाहिए तुम्हारे इस्लाम के ला, इस्लाम के लॉ के अनुसार। लेकिन तुम औरतों को सजा देते हो, औरतों क्यों भुगते, औरत क्यों किसी के साथ बाहर नहीं जाए, संबंध बनाए? ये तुम्हारी गिरी हुई सोच का नतीजा है, जिस कारण तुम पे थू थू हो रही है। तुम्हारी बहनों के साथ जिनके साथ अत्याचार हुआ उससे मोदी ने मुक्ति दिलाई है। जिन बहनों के साथ अत्याचार करते थे ट्रिपल तलाक के, उसे मोदी ने मुक्ति दिलाई है। अरे एहसान मानो मोदी का, एहसान मानो अमित शाह जी का, वो योगी का, जो आज मुस्लिम बहनें अपने आप को सुरक्षित महसूस हो रही है, तीन तलाक से फ्री हो गई, बच गई हैं। एहसान फरामोश मत मानो। और हमने कोई एहसान नहीं किया, मोदी जी ने अपना कर्तव्य कहा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, इसे एहसान मान के चलो आप। मोदी जी ने तो अपनी बहन की बहन बेटियों के लिए उनके प्रति जो कर्तव्य बनता वो बन गया। हिंदू मुसलमान हिंदू नहीं करता, आप लोग करते हो। मैं सच्चाई बोल रहा हूँ ये बात, हिंदू मुसलमान आप करते हो। जब प्रजा मालिक राजा वो जो सबको एक नजर से बराबर की नजर से देखे, न्याय प्रणाली के अंदर सब बराबर हो। मस्जिद के इमामों को दस हजार, सोलह हजार, अठारह हजार दिया रहे और हिंदू के किसी दिल्ली के अंदर किसी पंडित को पांच हजार तक नहीं दिए जा रहे। वजीफा जो भी देते हैं मुस्लिम लड़कियों को दिया जाता है, हिंदू लड़कियों को बिल्कुल नहीं दिया जाता, ना के बराबर दिया जाता है। ये जो बने हुए हो ना तुम इनके जी हजूरी गुलाम, हिंदू को बोल रहा हूँ, जो आप जैसे हो कांग्रेसों को, आने वाले बच्चों को ना, अपनी जनरेशन को याद रहो मूर्खो, तुम्हारे मरने से दुनिया खत्म नहीं होगी। तुम जो जनरेशन छोड़ के जाओगे ना, वो कैसा देश दे के जाओगे, कैसा प्रजातंत्र दे के जाओगे, गुलाम या हिंद राष्ट्र देश दे के जाओगे, जहां सबको बराबर समझा जाए, जहां देवी देवताओं की पूजा की जाए, जहां सभी मंदिरों के अंदर आरती जयकारे की गूंज होए, या वहां जहां तुम्हें डर के दबके रहना पड़े, जैसे वेस्ट बंगाल के अंदर रह रहे हो।
जगा रहा हूँ, देश हित के अंदर वोट करो, बीजेपी मोदी को वोट करो। फिर बोलूँगा, सत्तर की सत्तर सीटों पे मोदी ही खड़ा है, मोदी जी को वोट दो। मत पता करो तुम्हारे बीजेपी की सीट पे कौन कैंडिडेट खड़ा है, बस ये मानो हर सीट पे सत्तर सीट पे मोदी खड़ा है, तुमने जाना बीजेपी का आठ तारीख को बटन दबाना है और सत्तर में से सत्तर सीटों को दिल्ली में आपने लाना है, जिताना है और दिल्ली को फिर देश के साथ, मोदी जी के साथ मिलके आगे तरक्की की ओर लेके जाना है। समझ गए? लंदन के सपने दिखाने वाला केजरीवाल, खुजरीवाल, शाहीन बाग बना दिया इसने। लंदन नहीं बना पाया, इसने शाहीन बाग बना दिया, जिसे मिन्नी पाकिस्तान कहते हैं। कब जाओगे वो मूर्ख हिंदू? जी हजूरी बंद करो, चमचागिरी बंद करो। ये तुम्हारी जी हजूरी चमचागिरी के कारण आठ सौ आठ सौ साल मुगल हम पे राज कर गए थे। ये तुम्हारी जी हजूरी के कारण जयचंद जैसों ने हमारे हिंदू को ना जाने कितनों को मरवा दिया, जयचंद मुखबर ने। जयचंद मत बनो, देश को तोड़ने की, तोड़ने वाले लोगों के साथ मत रहो, समझे? मुझे पता आज भी जयचंद है जो देश को तोड़ने में लगे हैं, जो सच्चे लोगों को मरवाने में लगे। ए मूर्ख हिंदू, तुम्हारे बाद भी तुम्हारे बच्चे रहेंगे, उन्हें कैसा देश देना चाहते हो, कैसा कैसा देश दे के देना चाहते हो, एक गुलाम या एक हिंद राज, स्वच्छ भारत, जिसके अंदर सबको समान समझ आ जाए। फिर कह रहा हूं, मैं घुसपैठियों के खिलाफ हूं। ये देश जितना मेरा उतना मुसलमानों का, उतना सिख का, उतना ईसाई का, लेकिन किसी बांग्लादेशी, पाकिस्तानी, अफगानिस्तानी घुसपैठिए का नहीं है, नहीं है, नहीं है। इन्हें निकलना पड़ेगा और मोदी, योगी और अमित शाह जी ये निकालेंगे। मेरा वोट मोदी जी को है और अपना वोट भी मोदी जी को देना, वरना आने वाले समय में जो भी आपने दुनिया का हाल करके आओगे उसके जिम्मेदार आप होंगे। आप अपने बच्चों को गुलाम, गुलामी की जंजीरों में जकड़ के जाओगे। इन जैसे कि जो तुम्हारे घर की पूजा पाठ तक को रोक देंगे, इन जैसों की जो तुम्हारे घर में तुम्हारी बहन बेटियों के साथ छेड़छाड़ करेंगे, बलात्कार भी करेंगे, और फिर जैसे सरकार ये बैठी होगी तुमसे सिर्फ कंप्रोमाइज करवाएगी, तुम्हारी सुनवाई नहीं होगी। ये तो शुक्र मनाओ दिल्ली सेंटर के पास है, ओ सॉरी, दिल्ली गवर्नमेंट के, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास दिल्ली पुलिस है, वरना इसके पास होती ना केजरीवाल पे तो तुम्हारे घरों से निकलना बंद कराया था, बहुत बुरा हाल कराया था, समझे? तभी मांगता रहता दिल्ली पुलिस तो अच्छा हुआ सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में, समझे? ये पुलिस को भी भ्रष्ट बना देता, जिसने ये बोल दिया पुलिस के ऊपर कि पुलिस बस में आग लगा रही थी, इसके सीएम डिप्टी सीएम ने बोल दिया कितना लानती है, सब दंगाइयों की जमानत कराने पहुंच गए थे। ये मूर्ख हिंदुओं, निकलो इनके चंगुलों से, बुद्धि को अपडेट करो, बुद्धि को अपडेट करो, देश को सही दिशा में लेके चलो, हिंदुत्व होके सनातन धर्म की राह पे चलो। और सभी मुसलमान बहनों भाइयों से बोल रहा हूँ, हिंदू तुम्हारा दुश्मन नहीं दोस्त है। एहसान मानो मोदी का, एहसान मानो योगी का, एहसान मानो जिस जिसकी आप राज के अंदर आज आप खुल के स्वच्छ बिल्कुल फ्री होके जी रहे हो। ना जाने योगी ने यूपी के अंदर कितनी वो आजम खान जैसों से जो उन्होंने अपने स्कूल वगैरह बना दिया था और मुस्लिम की ही बस्ती को खाली करा दिया था, वापस उनको उसकी जमीन दिला दी है। हिंदू तुम्हारा हितैषी है, द्वेषी नहीं है, दुश्मन नहीं है। और तुम ये जिन आकाओं के बाहर आप बातों में आकर अपने आप को भटका रहे हो, यही तुम्हारे पतन का कारण होगा, यही तुम्हारे पतन का कारण होगा। पाँच सौ, पाँच सौ, छः सौ रुपये के अंदर आज जो तुम अपनी बहन।